हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। सबसे कॉमन जो क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है आजकल वो ये है कि हमें वज़न कम करना है, किस तरह से किया जा सकता है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे तरीके अवेलेबल हैं, आपने यूट्यूब पे कहीं देखा होगा या फिर वेरियस लोगों से बात किया होगा, बहुत सारे तरीके हैं जिनसे आप वज़न कम कर सकते हैं। पर बात ये है कि हमें आलस आता है एक्सरसाइज करने में या फिर जो भी हमें पसंद है खाना खाने में उसको छोड़ने में। तो अगर आप भी ऐसा ही कुछ महसूस करते हैं और आप भी अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को एंड तक देखिए, मैं आपको एक ऐसा प्लान बताऊंगा जिससे आप अपना वज़न कम कर सकते हैं बहुत ही इफेक्टिव तरीके से, जिसमें आपको खास एक्सरसाइज करने की भी आवश्यकता नहीं है, अपने जो भी पसंदीदा भोजन है उसको छोड़ने की भी आवश्यकता नहीं है। हाँ, आप अगर साथ में एक्सरसाइज कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा है, वेल एंड गुड है, लेकिन अगर आप नहीं भी करते हैं तो भी चल जाएगा। लेकिन उससे पहले मैं बताऊं कि पिछले वीडियो में किन लोगों ने सही आंसर दिया था। पिछले वीडियो में सही आंसर दिया था मिस्टर सुरेश गुप्ता जी ने एंड मिस्टर अरुण गुप्ता जी ने। मैं आपको इस प्लान के बारे में बताऊं उससे पहले ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें मोटापा होता क्यों है, मोटापे का असली कारण क्या है। देखिए, मोटापे होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, पर जो सबसे कॉमन और बेसिक कारण है जो कि हेल्दी लोगों में भी हो सकता है वो ये है कि हम जितनी हमें रिक्वायरमेंट है एनर्जी की या कैलोरी की उससे ज़्यादा खा रहे हैं और उसकी खपत कम कर रहे हैं। यानी कि हमारा कैलोरी या एनर्जी इंटेक ज़्यादा है और कंजम्पशन कम है, खपत कम है उसकी। इस वजह से जितना भी एक्सेस कैलोरी या एनर्जी है वो इकट्ठा होती रहती है और बॉडी में चर्बी की फॉर्म में यानी कि फैट की फॉर्म में, मोटापे की फॉर्म में जमा हो जाती है। लेकिन कुछ और कारण हैं जिससे मोटापा हो सकता है। उनमें अनुवांशिक कारण यानी कि जेनेटिक कारण है, यानी कि आपके फैमिली में अगर हिस्ट्री है ओबेसिटी की तो आपके अंदर ये टेंडेंसी ज़्यादा है कि फैट डिपोजिशन हो जाएगा और मोटापा हो सकता है आपको। तीसरा कारण है कि कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनकी वजह से भी मोटापा आ सकता है, जिसमें एक है hypothyroidism, Cushing syndrome, polycystic ovary syndrome. कुछ ऐसी दवाइयां भी हैं जिनका सेवन करने से मोटापा बढ़ रहा है या बढ़ सकता है आपको। अगर आप इंसुलिन लेते हैं, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स लेते हैं, स्टेरॉइड्स लेते हैं, तो ये कारण हो सकता है कि मोटापा आपका बढ़ा रहा हो। ऐसा भी हो सकता है कि आप कई बार ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स लेते हैं, यानी कि गर्भ निरोधक गोलियां जो लेती हैं आजकल की महिलाएं, ये भी एक बड़ा कारण है आजकल मोटापा औरतों में बढ़ने का। और पांचवा और जो सबसे ज़्यादा कॉमन और अवॉइडेबल कारण है वो ये है कि हमारी जो दिनचर्या है वो ख़राब हो चुकी है। हमारे सोने उठने का कोई समय नहीं है, हमारे को नींद पूरी ढंग से नहीं हो पा रही है, साथ में हमारी सिडेंट्री लाइफस्टाइल है, यानी कि हम एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, खाते हैं सो जाते हैं, और इस तरह की कोई डेली एक्टिविटी नहीं है जिससे हमारी एनर्जी बर्न हो, हमारी कैलोरी बर्न हो और हमारे को जो फैट डिपॉजिट एक्स्ट्रा हो गया है उसको बर्न करने में हेल्प मिले। तो अब इस मोटापे को कम कैसे करें?
हम सबको पता है कि मोटापा कम करने के लिए जो सबसे अच्छा और बेस्ट तरीका है वो ये है कि आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए रेगुलर बेसिस पे। साथ ही में जंक फूड या फिर कोई भी नुकसान करने वाला खाना, तला भुना वाला खाना ज़्यादा नहीं खाना है और जितना भी खाना है वो लिमिट में रह के खाना है। पर अगर आप ये सब कुछ करके देख चुके हैं और आपका वज़न नहीं कम हो रहा है, इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा एक ऐसी डाइट के बारे में जिसको अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो आपका वज़न काफ़ी हद तक कम हो सकता है। एक से दो महीने के अंदर काफ़ी सिग्निफिकेंट कम हो जाएगा। तो बात करेंगे हम OMAD diet के बारे में। OMAD यानी कि one meal a day diet. रुकिए, अभी किसी भी निष्कर्ष या कंक्लूजन पे पहुंचने से पहले मेरी बात पूरी ध्यान से सुन लीजिए। One meal a day diet में हम क्या करते हैं कि हमें पूरे दिन में हम सिर्फ एक घंटा ऐसा होगा जिसमें हम खाना खाएंगे। उस एक घंटे में हम कुछ भी खा सकते हैं। आपको अगर बहुत ही हैवी खाना खाना है तो आप वो भी खा सकते हैं। आपको अगर कोल्ड ड्रिंक पीनी है तो आप यहाँ तक कि वो भी पी सकते हैं। यहाँ आपको मन करता है पिज़्ज़ा बर्गर खाने की तो वो भी खा सकते हैं। मेरी सलाह वैसे ये है कि नहीं खाना चाहिए ये सारी चीज़ें, लेकिन आप कर सकते हैं अगर आपको खाना है तो। पर इसका बहुत ही विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है कि one meal a day diet अगर आप फॉलो कर रहे हैं, यानी कि वन OMAD diet आप फॉलो कर रहे हैं, तो आपको जितनी भी आपकी डेली रिक्वायरमेंट्स है प्रोटीन की, कार्बोहाइड्रेट की, फैट्स की, विटामिन्स की, मिनरल्स की, उनको भी पूरा करना है। तो उस एक घंटे में आप जो भी खाना खाएं उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी वो सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी हो रही हों। अब इसको फॉलो कैसे करना है, किस तरह से करना है, इसकी क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, इन सब पे हम अच्छे से चर्चा करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो अब इसको फॉलो कैसे करें? इसको फॉलो करने के लिए आपको ध्यान रखना है कि आपको पूरे दिन में सिर्फ एक बार खाना खाना है। एक बार खाना वो आप कैसे खा सकते हैं? आपको एक घंटे का टाइम मिलेगा, विंडो पीरियड मिलेगा, आप उस एक घंटे में कुछ भी खा सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि वो एक घंटा आपको दोपहर के बारह बजे से पहले पहले कर लेना, यानी कि प्रेफरेबली अर्ली आफ्टरनून या फिर ब्रेकफास्ट में ही वो खाना खाएं आप। उस खाने को खाते हुए ध्यान रखिए कि आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी हों। स्क्रीन पे जो आपको दिख रहा है ये आपकी डेली रिक्वायरमेंट्स हैं। आपको ध्यान रखना है कुछ भी खाने से पहले कि आपको इन्हीं मात्रा में कम से कम प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट या एसेंशियल जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं उसकी कमी पूरी हो रही हो, आपको किसी भी न्यूट्रिएंट की कमी ना हो जिससे आपको आगे चल के कोई प्रॉब्लम ना आए। ये बात ध्यान रखना कि आप अगर इस प्लान को फॉलो कर रहे हैं तो स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहे हैं, तभी इसका रिजल्ट दिखेगा आपको। ऐसा नहीं कर सकते आप कि आपने एक बार तो खाना खा लिया लेकिन फिर आप शाम को कॉफ़ी पी लिया आपने जिसमें दूध या चीनी डली हुई है, चाय पी लिया या फिर जूस पी लिया या फिर कुछ ऐसा स्नैक्स खा लिया, थोड़ा बहुत चिप्स खा लिए। कुछ भी नहीं खा सकते हैं आप, सिर्फ आपको दिन में एक ही बार खाना खाना है। और अगर आपको बहुत ही ज़्यादा चाय या कॉफ़ी की आदत है, तलब है, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आप ब्लैक टी या ब्लैक कॉफ़ी ले सकते हैं जिसमें आप सिर्फ पानी, चाय पत्ती या फिर कॉफ़ी होना चाहिए, दूध और चीनी उसमें नहीं होना चाहिए। नींबू पानी का अगर आपको सेवन करना है तो आप पानी ले सकते हैं, उसमें नींबू डाल सकते हैं, लेकिन उसमें आपको उसके अलावा कुछ नहीं डालना है। नमक आप डाल सकते हैं लेकिन चीनी मत डालिएगा।
ये चीज़ों का ध्यान रखना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इसको फॉलो आप तुरंत नहीं कर पाएंगे, तो आपको क्या करना चाहिए, पहले अपनी बॉडी को उसके लिए तैयार करना चाहिए। आपको सबसे पहले, अगर आप अभी हो सकता है कि दिन में तीन या चार बार खा रहे हो, तो सबसे पहले तीन से चार दिन ऐसा करिए कि सिर्फ दो बार खाना खाइए, एक बार सुबह, एक बार शाम को। शाम को यानी कि रात को नहीं, शाम को यानी कि सात से आठ से पहले पहले आप खा लें खाना। उसके बाद तीन से चार दिन ये फॉलो आप कर लें। इसके बाद आपको सिर्फ एक मील वाले डाइट पे आ जाना है, यानी कि omad diet को फॉलो करना है। इसको करते रहिए, स्ट्रिक्टली फॉलो करिए। पंद्रह से बीस दिन ही आप अगर फॉलो कर लेंगे इसको, तभी आपको काफ़ी हद तक इसका रिजल्ट दिखने को मिल जाएगा। दो से तीन किलो वजन उसी में कम हो जाएगा। एक महीना इसको फॉलो कर लिया तो पाँच से छः किलो वजन तक कम हो सकता है। मेरी ये सलाह रहेगी कि इस डाइट को या इस OMAD प्लान को आप दो महीने से ज़्यादा एक्सटेंड ना करें। एक महीना से लेकर दो महीना तक आप इसको फॉलो कर सकते हैं। इसमें ही आपका काफ़ी हद तक वज़न रिड्यूस हो जाएगा, कम हो जाएगा और आपको असर खुद दिखेगा। लोग भी आपको बोलने लगेंगे कि आपका वज़न काफ़ी कम हो चुका है। ये काम कैसे करता है और इसके फ़ायदे क्या हैं, अब इसको समझते हैं। दरअसल OMAD diet में हम क्या कर रहे हैं, देखिए सबसे पहली बात जो आपने हर जगह सुना होगा, हर कोई बोलता है कि कार्ब कम करिए, कार्बोहाइड्रेट कम करिए। देखिए कार्बोहाइड्रेट आपको ऐसा नहीं करना चाहिए कि आप लो कार्ब या जीरो कार्ब डाइट शुरू कर दें, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट हमारे दिमाग के डेवलपमेंट के लिए भी बहुत ज़रूरी है। हमारी ब्रेन का फूड है कार्बोहाइड्रेट, तो आपको कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल ज़ीरो नहीं कर देना चाहिए। इसीलिए वो सारे जितने भी आ, लोग टिप्स देते हैं कि कार्बोहाइड्रेट वाले डाइट कम कर दीजिए, वो इतनी प्रैक्टिकल नहीं है। आपको कार्बोहाइड्रेट भी ज़रूरी है खाना बॉडी में। इसीलिए आप क्या करिए कि इस omad diet में आप कुछ पोर्शन अपना कार्बोहाइड्रेट का भी रखिए, कुछ ज़्यादा पोर्शन प्रोटीन का रखिए, थोड़ा पोर्शन फैट का भी रखिए। बाकी जैसा मैंने आपको चार्ट दिखाया था, उस चार्ट को फॉलो करते हुए आप अपनी डाइट बनाइए, ताकि आपको किसी भी तरह की कमी महसूस ना हो और आपकी बॉडी पे किसी भी तरह का कोई भी दुष्प्रभाव ना पड़े। कुछ लोग इसको एक तरह की intermittent fasting भी बोलते हैं कि एक तरह की intermittent fasting है, और intermittent fasting एक प्रूवन तरीका है जो कि आपका वजन घटा सकता है। लेकिन intermittent fasting करने का भी एक सही तरीका होता है और उसमें ये omad diet हमारे एक्सपीरियंस के हिसाब से और जितनी भी रिसर्च हमने करी है इस टॉपिक के ऊपर, उसके हिसाब से ये omad diet का तरीका सबसे बेस्ट होता है। इसको आपको फॉलो करना है, बस हाँ स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। इसके अब कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, उसको जान लेते हैं। डिसएडवांटेज ये है कि अगर आप गर्भवती हैं तो आप इस डाइट को फॉलो नहीं कर सकती हैं। ये आपको फॉलो नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब भी कोई भी महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसकी रिक्वायरमेंट्स ज़्यादा होती हैं, उसके साथ साथ उसके बच्चे को भी ज़रूरत होती है पौष्टिक आहार की। तो आपको अगर उस टाइम पे ज़्यादा टाइम तक भूखे रहेंगे तो बच्चे पे बुरा असर पड़ सकता है, इसलिए गर्भवती महिलाएं इसको फॉलो ना करें। ये सलाह दी जाती है कि आप अगर डायबिटिक पेशेंट हैं और आपको अच्छा खासा डायबिटीज़ है तो आप भी इस डाइट को फॉलो ना करें, ये हो सकता है कि नुकसान कर ले। अगर आपको फॉलो करना है तो एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें इस विषय पर। इसके साथ में आप कुछ चीज़ों का और पालन कर सकते हैं जिससे आपकी जो एफिशिएंसी है वो ज़्यादा हो जाएगी और आप ज़्यादा हेल्दी और बहुत ज़्यादा एक्टिव महसूस करेंगे। वो ये है कि आप अपनी दिनचर्या में थोड़ा सा टाइम एक्सरसाइज को भी दें। अब इसका मतलब ये नहीं है मैं आपको कोई पागल नहीं बना रहा हूँ कि एक्सरसाइज से वज़न कम होगा, नहीं, ऐसी बात नहीं है। एक्सरसाइज अगर आप करते हैं तो आपका एक एडेड एडवांटेज हो जाता है, आपकी मसल्स ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, आपका ब्रेन ज़्यादा एक्टिव रहता है, आपकी बॉडी में एनर्जी ज़्यादा महसूस होती है, आपको एक्टिव फील करते हैं। और साथ में अगर आप omad diet भी फॉलो कर रहे हैं और एक्सरसाइज कंबाइन कर देंगे तो इसका जो रिजल्ट है वो दो गुना तीन गुना हो सकता है और इसके साथ में कोई दुष्प्रभाव भी नहीं होगा। आपकी जो मसल्स हैं वो भी स्ट्रांग रहेगी, ब्रेन अच्छा रहेगा, एक्टिव फील करेंगे, एनर्जी महसूस करेंगे। अब आज का सवाल आपको बताना है कि हमारी बॉडी का नॉर्मल बी एम आई कितना होता है। आप अगर गूगल करेंगे तो आपको इसका आंसर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। सभी ट्राई करिए कमेंट सेक्शन में, जो भी सही आंसर देगा उसका नाम मैं अगले वीडियो में लूंगा और उसकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा। इसके अलावा अगर आप वज़न घटाने के और भी तरीके जानना चाहते हैं जिसमें कुछ मेडिसिन्स भी हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं अगला वीडियो उस पर भी बनाऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि और क्या तरीके हैं जिनसे आप वज़न घटा सकते हैं और ऐसी कौन सी दवाइयां हैं जिनका सेवन करने से आपका वज़न घटाया जा सकता है। अगर आप किसी और टॉपिक के ऊपर भी वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं कोशिश करूंगा कि आपके बताए हुए टॉपिक के ऊपर भी मैं एक नया वीडियो लेके आऊँ। आशा करता हूं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करिए प्लीज़, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, इसको शेयर कर सकते हैं तो शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए।